नमस्कार, सलाम। NewsClick के इस खास कार्यक्रम चुनाव चक्र में आपका एक बार फिर स्वागत है। मैं हूं मुकुल सरल। चुनाव के नतीजे आ चुके हैं। ऊपरी तौर पर देखा जाए तो बीजेपी को बड़ी जीत मिली है। कॉरपोरेट मीडिया भी आपको यही दिखा रहा है, समझा रहा है। लेकिन तथ्यात्मक विश्लेषण किया जाए तो वास्तविकता में बीजेपी नुकसान में है। उसके एक गोल के मुकाबले विपक्ष ने दो गोल किए हैं। जी हां, बीजेपी ने दो राज्यों में हुए चुनाव में अपना एक राज्य गंवा दिया है। गंवा दिया है, इस पर ध्यान रखिए। साथ ही Delhi MCD का चुनाव, जिसे बीजेपी ने विधानसभा चुनाव की तरह लड़ा, जिसके मेयर को मुख्यमंत्री के समकक्ष पेश किया, वहां भी बीजेपी ने सत्ता गंवा दी है। तो शुरू करते हैं चुनाव चक्र। आज हमारे साथ जनादेश के सबक और 2024 की संभावनाओं पर चर्चा करने के लिए हैं हमारी सहयोगी वरिष्ठ पत्रकार भाषा सिंह और हमारे साथी रिपोर्टर रविशंकर दुबे। शुरुआत करते हैं भाषा आपसे। बीजेपी ने अपने उसी राज्य गुजरात में सत्ता बचाई जिसमें 27 साल से काबिज है। हाँ, सीटें वहां बढ़ी जरूर हैं, लेकिन इसे इतनी बड़ी जीत के तौर पर जो पेश किया जा रहा है उसकी वजह क्या है और क्या ये इतनी बड़ी जीत है?
देखिए, मेरा मानना है मुकुल की जीत बड़ी है। <clears throat> जीत इस लिहाज से बड़ी है कि 2002 के बाद से, खासतौर से मैं गुजरात को 2002 से अलग करके देखती हूँ, जो पूरा घटनाक्रम चला 2002 में जिस तरह से मुसलमानों का कत्लेआम हुआ, उसे एक राजनीतिक मुद्दा बनाकर मोदी जी ने अपनी मुख्यमंत्री की सीट को बचा के रखा और फिर वहां से 2014 तक उन्होंने यात्रा की देश के प्रधानमंत्री बनने तक। और 2022 में यानी 20 साल बाद वो जो नफरत का चक्र था मुसलमानों को दानव की तरह पेश करके हिंदू वोटों को अपने पास समेटने का, उसमें एक तरह से कहिए तो वो चुनाव चक्र पूरा होता है। मुझे दिखाई देता है कि 20 साल की जो नफरत की राजनीति है वो तकरीबन पूरी होती है और यही वजह है कि 2022 के चुनाव में हमारे देश के गृह मंत्री अमित शाह जी बाकायदा याद दिलाते हैं कि 2002 में जो सबक दिखाया था, सिखाया था, वो इस बार विकास मॉडल नहीं है, वो मुद्दा नहीं है कहीं से भी। मुद्दा 2002 बनता है, आफताब बनता है, बुलडोजर बनता है। तो इस लिहाज से मुझे लगता है कि चुनाव अहम है, क्योंकि इसने भारतीय राजनीति का
नहीं, चुनाव अहम है, लेकिन ये जीत जिस तरह से देश के ऊपर इस तरह से दिखाया जा रहा है, देश के परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें तो उस राज्य में वापस लौट आना, हाँ कुछ सीधे, हाँ तो उसे इस तरह से कि आप बिल्कुल सब जीत गए और एक राज्य गंवा दिया, उसकी बात नहीं हो रही है, तो ये उस लिहाज से।
जहाँ पे आप तब से हैं। जी। हम्म हाँ वो वो नहीं, वो उस उस बात से मैं आपकी सहमत हूँ कि इसको जानबूझ के आज के आप तमाम अखबारों को देखिए, कल से हम जो मीडिया में देख रहे हैं, है ना, और उसमें जिस तरह से मोदी जी के ऊपर पुष्प वर्षा कॉरपोरेट मीडिया कर रहा है, तो उसमें ऐसा लगता ही नहीं कि हिमाचल देश का हिस्सा है, उससे सिर्फ लगता है कि गुजरात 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 ही देश का हिस्सा है।
हाँ दोनों ही राज्य हैं, भले तो एक में सीटें ज्यादा हैं एक में कम है, कोई फर्क नहीं।
और शायद ये जो है नहीं, और सिर्फ यही नहीं, और सिर्फ यही नहीं, दो राज्यों की तो बात है ही, जो देश की राजधानी जहां पे हम बैठे हैं वहां पे जो एमसीडी का चुनाव है, साम दाम दंड भेद अपनाने के बाद भाजपा ने उसे गवाया।
जी जी।
तो वो जो आप जिक्र कर रहे हैं, मुझे लगता है इन दोनों चीजों पर ध्यान देना जरूरी है कि वहां पर क्या मुद्दे रहे, और साथ ही साथ 2002 से 2022 की जो गुजरात की जर्नी है, क्योंकि वो दरअसल देश की भी एक राजनीतिक घटनाक्रम की जर्नी है, और आ, मुझे लगता है उसमें जो चिंताजनक सबसे बड़ी बात है, तब से लेकर अभी तक भाजपा कभी 50% वोट से अधिक नहीं पा पाई थी, 50% भी नहीं पाया था। इस बार उन्होंने पाया, जिस पे हम आगे भी चर्चा करेंगे। तो मुझे लगता है कि जो भारतीय लोकतंत्र के लिहाज से जो एक्सपेरिमेंट गुजरात मॉडल है, हमारे लिए गुजरात एक मॉडल है, वो मॉडल पर चर्चा होना, पर ध्यान होना, पर फोकस होना का अध्ययन होना जरूरी है। राजनीतिक तौर पे देखिए तो बात बहुत साफ है कि भाजपा ने अपना एक जिसको बहुत प्रचारित था कि रिवाज बदलना है, राज नहीं बदलना है, ये सब कह के हिमाचल का पूरा चुनाव लड़ा गया था, तो वो एक अहम है कि क्यों आखिर हिमाचल की हार इतनी इंपॉर्टेंट हार नहीं है, क्योंकि वहां भी मोदी जी चेहरा थे।
जी, वही मैं कह रहा हूं कि दो राज्य हैं, वो भले ही एक छोटा राज्य है एक बड़ा राज्य है, पर राज्य है, विधानसभा है, मुख्यमंत्री वहां बनने हैं। तो हिमाचल की बात आई, हिमाचल रवि आपने कवर किया, देखा हिमाचल में किन मुद्दों ने काम किया और हिमाचल में Congress की जीत या बीजेपी की हार, क्या उसकी वजह देखते हैं, वो क्या बताएंगे?
देखिए, हिमाचल में साफ तौर पे जैसे जैसा कि भाजपा ने भाषा ने जैसा बताया कि गुजरात में उन्होंने पूरा साम दाम दंड भेद और एमसीडी चुनाव में भी दिल्ली में उन्होंने उस तरीके से लड़ा, ठीक उसी तरह हिमाचल में भी उन्होंने लड़ाई की थी। नरेंद्र मोदी के, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बड़ी बड़ी रैलियां, अमित शाह की बड़ी बड़ी रैलियां, लेकिन उनको एक चीज़ और पता थी कि भाई हर पाँच साल पर यहाँ पर आ, आ, राज बदल जाता है। हालांकि उन्होंने ये नारा पहले दिया था कि हम राज नहीं रिवाज बदलेंगे, तो रिवाज तो नहीं बदला लेकिन राज बदला। हाँ, इसके पीछे ये कहा जा सकता है कि Congress ने जिन चीज़ों पर फोकस करना चाहिए था कि उन्हें पता था कि हम गुजरात में कहीं ना कहीं कमज़ोर हैं, लेकिन हिमाचल प्रदेश में हमारे पास मौका है क्योंकि हर पाँच साल पर यहाँ की जनता सत्ता बदलने पर विश्वास रखती है। तो उन्होंने शायद उन चीज़ों पर जो ज़मीनी चीज़ें थी उन पर फोकस किया। अब ज़मीनी चीज़ों में अगर हम जाएं तो ग्रामीण इलाकों में जब मैं घूमा तो मुझे दिखा कि जो आ, अ, इनका एक अ, ये था कि भाई महँगाई, बेरोज़गारी, इनका बहुत बड़ा सबक था लोगों के बीच में कि अ, महँगाई से जूझ रहे हैं। अ, जो हमने लोगों से बात की, जो लोकल लोग थे उनसे, कि जो ते, तेल को लेकर के और जो दालें हैं, चावल हैं, ये बहुत अ, मतलब इनकी महँगाई को लेकर के जो एक ज़मीनी चीज़ें होती हैं, जो हमारा बेसिक है, तो इन्हें लेकर लोग बहुत परेशान थे।
हाँ, जैसे आपने कहा, मैं भी एक बात को ये यहाँ साफ कर दूं दर्शकों से भी कि ये भी एक टैक्टिस है कि रिवाज वाला जो मामला है वो डाइल्यूट करता है उस बात को। जनता को शौक नहीं होता कि आज इसे कल उसे। उसकी वजह मैंने पिछले शो में भी बात की कि उनकी समस्याओं का हल नहीं होता जब वो तभी बदलती है। और ऐसा रिवाज बहुत जगह है, उत्तराखंड में वो रिवाज बदल गया, वहाँ वापस वो आ गए, भले ही उनकी भी वो परेशानियां रहीं। तो केवल एक पैटर्न चल रहा है तो पैटर्न में आज इसे उसे ये नहीं, ये तो एक बैटल है, है ना?
उन्होंने यही बात थी, पैटर्न को भुनाया किस तरीके से, वो पैटर्न को
जी जी। नहीं, एक चीज मुझे लगता है,
जी
भुनाया बहुत अच्छी तरीके से।
एक चीज मुझे और बहुत अहम लगती है कि देखिए इसमें जो पुरानी पेंशन का सवाल है, मुझे लगता है कि आप ने खुद आप जो रिपोर्ट्स रही, तो पुरानी पेंशन का जो मुद्दा था वो एक ऐसा बिल्कुल चुभता हुआ मुद्दा था जिसे छूने को कोई तैयार नहीं था।
ढाई लाख, बिल्कुल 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 बिल्कुल।
नहीं तो मैं यहीं पर आ रहा हूं कि जनता के जो मुद्दे थे, जो जनता यानी देश की जनता भी, ये हमारा देश क्योंकि बहुत विविध भी है, बहुत बड़ा है, जनता भी पूरी एक ही नहीं कि एक ही पैटर्न पर पूरे देश में वोट होता हो, तो गुजरात में अलग पैटर्न पर, तो वही जो जनता के मुद्दे गुजरात में थे, क्या उन्होंने काम नहीं किया?
Congress ने उस पर लीड किया, अग्निवीर वाला मतलब। जी
क्या महंगाई, बेरोजगारी में उस तरह से क्या रहा?
देखिए, हाँ, ये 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 देखिए, ये बहुत अहम है मुकुल, ये बहुत अहम है मुकुल कि ये हमें समझना, जो आप सवाल उठा रहे हैं, मुझे लगता है कि देखिए गुजरात इसलिए खास मैं बोलती हूँ कि चौरानवे से वहाँ भारतीय जनता पार्टी का शासन है।
मोरबी पुल हादसा, जी,
जो नया मतदाता है उसने भाजपा के अलावा कुछ नहीं देखा, आ, सिर्फ भाजपा का शासन देखा है और 2002 के बाद से प्रधानमंत्री का पूरा उठान देखा है। ऐसा नहीं कि वहाँ मुद्दे नहीं थे, वहाँ लोग महंगाई की बात करते थे, वहाँ लोग बात करते थे कि भाई यहाँ पे स्कूल की गड़बड़ी है, मोरबी हुआ, वो मुद्दा नहीं था निश्चित तौर पे, क्योंकि उसे मुद्दा बनाने के लिए भाजपा ने पूरी कोशिश की थी कि ना मुद्दा बने। लेकिन यहाँ जो गुजरात और हिमाचल का मतदाता है उसमें अंतर जो दिखाई देता है वो बहुत साफ, महंगाई वहां पर भी है, सिलेंडर वहां पर भी महंगा है, तेल वहां पे भी महंगा है, पेट्रोल वहां पे भी महंगा है, लेकिन उससे बड़ा कार्ड है कि हिंदू कार्ड है वहां पर, वहां सांप्रदायिकता का कार्ड है, जिसे शुरू से लेकर अंत तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर अमित शाह जी और जितने भाजपा के मुख्यमंत्री हैं, वरना आप सोचिए कि जो हमारा मीडिया है, जो कॉरपोरेट मीडिया है, उसने गुजरात का मुद्दा बनाया आफ्ताब आफ्ताब आफ्ताब, श्रद्धा, जो बर्बर घटना,
मतलब जो गुजरात मॉडल वो पूरे देश में बेचती है वो गुजरात में नहीं पेश किया।
और वो पोस्टर में भी नहीं था।
जी, यही है, मैंने पहले भी जी
मजेदार बात है कि गुजरात का विकास मॉडल कहीं पोस्टर में भी नहीं था। उसमें यह था कि हमने शांति ला दिया है 2002 के बाद, वही शांति रहेगी।
हम्म
योगी जी जहां जा रहे थे वो बुलडोजर के साथ जा रहे थे। तो एक जो हवा है, और आपको ये बताना था कि भाई गुजराती गौरव की बात है, अस्मिता की बात है, और मतलब हम और आप यहाँ बैठ के स्टूडियो में हंस सकते हैं कि उन्होंने बोला कि मोदी जी हथौड़ा लेकर आए हैं।
जी
तो अब समझ ही नहीं आएगा कि हथौड़ा, अरे कहाँ से हथौड़ा लेके आए?
जी।
कहले अरे देखिए विदेश से वो हथौड़ा जीत के लाए तो यानी जी ट्वेंटी को इस तरह से भुनाना और एक बड़े पैमाने पे जो सॉफ्टवेयर बदला गया है, मुझे लगता है देखिए
जी। <laughs> और एक ये भी एक फ़र्क है जो हिमाचल और उसमें हम फ़र्क देख रहे हैं कि गुजरात में कारोबारी ज़्यादा लोग हैं और वहाँ जो हिमाचल है वहाँ नौकरी पेशा लोग ज़्यादा हैं, सेना में भी ज़्यादा हैं, अग्निवीर का भी मसला रहा होगा और पुरानी पेंशन इसलिए वहाँ एक मुद्दा बनी और गुजरात में पुरानी पेंशन मुद्दा नहीं बनी।
जी। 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 जी।
हम्म
तो पुरानी पेंशन कई जगह कई राज्यों में जहाँ नौकरी में लोग हैं वहाँ एक मुद्दा।
मतलब अग्निवीर तो बहुत, वहाँ तो भाई
जी।
जी।
तीन चार गाँव तो ऐसे हैं जहाँ से सिर्फ़ सेना ही लोग जाते हैं।
ग्रामीण इलाकों में बहुत गुस्सा है अग्निवीर को लेकर के, इस स्कीम को लेकर के। अभी आ, मुझे उनका नाम ध्यान नहीं है, एक एक बड़े नेता हैं जो मेजर हैं, वो शामिल हुए हैं भाजपा में, तो उन्होंने खुद इस पर चिंता जताई है कि भाई अग्निवीर स्कीम जो है वो युवाओं के लिए ठीक नहीं है। वो ग्रामीण इलाकों में, क्योंकि जो दो चार गांव हैं जहां पर काफ़ी संख्या में लोग आर्मी में जाते हैं, वहां पर अच्छा खासा गुस्सा है।
तो मैं वही कह रहा हूँ कि मुद्दे और
मैं गया, मैंने फील्ड पर खुद देखा कि वहां पर किस तरीके से लोगों के बीच में नाराज़गी है। तो इसका एक ये बहुत बड़ी, ये वहाँ का बहुत बड़ा मुद्दा है।
और जी।
इसके अलावा जो एक चीज़ और मैं यहाँ पर शामिल करना चाहूँगा, जो ओल्ड पेंशन की बात हो रही है, तो अक्सर ये मिथक बना रहता है कि भाजपा को बैलेट पेपर से ज़्यादा वोट मिलते हैं, ये अक्सर मिथक बना रहता है, इसमें सरकारी कर्मचारी शामिल होते हैं। लेकिन ढाई लाख कर्मचारियों में, जो ढाई लाख कर्मचारी वहाँ पर एवरेज हैं जो सरकारी नौकरी में हैं, उनमें से आप यकीन मानिए कि इस बार ज़्यादातर कर्मचारियों ने ओल्ड पेंशन स्कीम की वजह से भाजपा को वोट नहीं दिया है और ये सीधे तौर पर Congress को इसका फायदा मिला है।
हाँ। तो यूपी में भी हमें यही देखने को मिला था कि जो पोस्टल बैलेट थे उसमें अखिलेश आगे चले गए
जी। जी।
जी।
समाजवादी पार्टी, ईवीएम में वो हार गए थे। खैर, तो एक तो ये वाली एक बात हुई।
हम्म।
एक और भी है गुजरात और हिमाचल में जो फर्क हुआ है, गुजरात में जिस तरह से पूरी चुनाव आचार संहिता की, राजनीतिक नैतिकता की, लोकतंत्र की जिस तरह से धज्जियां उड़ाई गई, जैसे बिल्कुल वोट पड़ रहा है और जिस समय मोदी जी का रोड शो हो रहे हैं, इस सब वो उतना ज्यादा हिमाचल में काम नहीं कर पाया, मुझे ये भी लगता है। क्यों बादशाह?
हम्म। हाँ, और देखिए मुझे लगता है कि एक बात हमें ये भी समझनी ज़रूरी है कि गुजरात जिस तरह से हिंदुत्व की प्रयोगशाला रही है उसमें और बाकी तमाम राज्यों में उसमें एक बुनियादी फ़र्क है। वो बहुत कोशिश कर रहे हैं कि कर्नाटक को भी उसी स्तर पे ले जाएं, उसी प्लेटफॉर्म पे ले जाएं जहां पर आ, सबसे बड़ी चीज़ हो जाएगी आपके लिए नफरत होना या आपके लिए गर्व होना।
उसी पे
मतलब दोनों चीज़ें बहुत एक्सट्रीम पर हैं कि मोदी जी, अब बच्चों से बात करिए, जो नौजवान वोटर्स हैं, सब कुछ कहेंगे नौकरी नहीं मिल रही है, सब कुछ ठीक है, लेकिन मोदी जी ने देश को नाम दिया है, मोदी जी ने राम को लेकर आए हैं। तो ये सारा जो एक व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज़ का प्रचार प्रसार है वो इतना तगड़ा था कि जिन समुदायों में आंदोलन बहुत तगड़े रहे, यहाँ हमें ये भी याद रखना चाहिए कि गुजरात में आंदोलन पिछले समय काफ़ी हुए, आंगनबाड़ी का आंदोलन हुआ बहुत तगड़ा, जहाँ पे सरकार को मजबूरन दो हज़ार रुपये बढ़ाना पड़ा, ढाई हज़ार हुआ, रब्बारी समाज यानी जो यादव समाज है उनके बहुत बड़े आंदोलन हुए, सारे पशु लेकर आ गए थे वो गांधीनगर से लेकर अहमदाबाद तक, क्योंकि कानून लेकर आई थी भाजपा सरकार की आप शहर और कस्बों में पशुपालन नहीं कर सकते। तो देखिए पल्स पता थी, हम सब जानते हैं कि किस तरह से हिमाचल और गुजरात के तारीखें अलग अलग की गई थी, एक ही समय एक साथ चुनाव होना था।
बिल्कुल।
तो वो मुझे लगता है कि इनकी जो रणनीति थी और उसके बरक्स जो विपक्ष की रणनीति होनी चाहिए थी, जिस तरह से काम जमीन पर होना चाहिए था, उसमें मुझे लगता है विपक्ष के पास ना संसाधन थे ना पहुंच थी। और इस पे हम आगे भी चर्चा करेंगे कि जो त्रिकोणीय मुकाबले के बारे में सारे कॉरपोरेट मीडिया में लगातार खबरें आ रही थी, वो खबरें कितनी सच थी और वो खबरें कितनी प्लांटेड थी, इस पे भी चर्चा होनी जरूरी है।
जी, वो इस्टेब्लिश किया गया। तो रवि, एक आपका लास्ट कमेंट पूरे हिमाचल को आप अगर इस चुनाव को और इसके नतीजों को विश्लेषित करना चाहें तो क्या कहेंगे?
हिमाचल के चुनाव देखिए मुद्दा एक तो राज नहीं जो रिवाज नहीं राज बदलने वाली बात थी वो जनता ने काबिज रखी है। और दूसरी चीज़ है Congress अगर वहाँ पर जीती है तो उसका कारण एक ये भी रहा है कि जो उनके पूर्व मुख्यमंत्री थे उनके नाम पर ही, वीरभद्र जी के नाम पर भी उनकी बहुत सिंपैथी वोट उनको मिला है बहुत हद तक। मुद्दों ने काम किए हैं, सिंपैथी वोट मिला है। जो वहाँ का छात्र था हिमाचल प्रदेश का, वहाँ पर छात्र संगठन के चुनाव बैन किए गए, उसका बहुत फ़र्क पड़ा है। क्योंकि हालांकि ये बात जाननी ज़रूरी है कि जो छात्र संगठन के चुनाव पर बैन था वो Congress सरकार में ही लगाया गया था, लेकिन लोगों में जो परसेप्शन बनाया जाता है कि भाई भाज जो Congress थी वो अपने घोषणा पत्र में उन्होंने कहा कि हम एक हद तक इसको वापस लाएंगे, फिर से इसको लागू करेंगे। हालांकि भाजपा शायद वो बताने में कामयाब नहीं हो पाई। तो छात्रों के बीच में भी Congress का अच्छा मतलब नैरेटिव गया कि भाई ये हमारे पक्ष में कुछ काम करेंगे। इसके अलावा ओल्ड पेंशन स्कीम थी, जैसा हमने बताया पहले ही कि सरकारी जो कर्मचारी थे उनके बहुत सारे वोट जो हैं वो भाजपा के खिलाफ गए। और दूसरी चीज़ की भाजपा के निर्दलियों की तो आप बात जानते ही हैं कि कैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद फ़ोन करके कह रहे हैं कि भैया हमारी पार्टी को मत छोड़ो। तो एक ये चीज़ है कि उनके निर्दलीय खुद रूठे बैठे हुए उनसे, तो उनकी बगावत का बहुत ज़्यादा सामना करना पड़ा है इन्हें। तो एक एक तो हो गया कि भाजपा के लिए निर्दलियों की बगावत, और दूसरा कि वहाँ के कुछ ज़मीनी मुद्दे, जैसे आप काफ़ी ऊंचाई पे चले जाएं जब हिमाचल में, तो पानी एक बहुत बड़ा मुद्दा है। लोग बहुत नीचे जाकर के पानी पीने के लिए लेकर के आते हैं। मैं एक गांव में गया था, नाम था गांव का बंजार, बंजार कॉन्स्टिट्यूएंसी थी, तो वहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि लोगों ने बताया कि हफ्ते हफ्ते तक पानी नहीं आता।
हम्म तो वहाँ बंजार नहीं, हमने शिमला का भी पिछली गर्मियों में भी तमाम देखा कि जो पानी की वो है।
अब ये स्थिति है। शिमला में भी बहुत ही हालत ख़राब है पानी की।
तो भाषा, आपसे एक लास्ट कमेंट, हिमाचल का सबक, गुजरात का सबक, और इसको हम आगे अगर देखें कि 2024 के लिए क्या हमारा संदेश है,
जी।
जी देखिए, मुझे लगता है कि 2024 और अभी 2023 में जहां विधानसभा चुनाव होने हैं, तो उसकी एक उसकी एक तैयारी दिखाई देती है भारतीय जनता पार्टी की अपनी, क्योंकि गुजरात में मतदान करने के तुरंत बाद मोदी जी ने यहाँ पर आके बैठक की और आगे की रणनीति बनाई।
तो इस पर आप एक कमेंट।
मुझे लगता है कि गुजरात के जो सबक हैं वो बहुत साफ हैं कि जिन नेताओं ने, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ ख़ास जिक्र करना चाहूँगी जिग्नेश मेवानी का, क्योंकि अक्सर गुजरात में हम जब बात करते हैं तो हमारे दिमाग में सिर्फ होता है कि वहाँ एक सिर्फ हिंदू मुसलमान कार्ड है, जबकि जाति वहाँ पर कण कण में जाती है। वहाँ पर मतलब इतनी ज़्यादा है कि हम उत्तर भारतीय सोच भी नहीं सकते हैं कि हॉस्टल्स अलग हैं, सारे मोहल्ला रिहाइश जाति के आधारित है, इस तरह का एक नेटवर्क वहाँ पे दिखाई देता है। तो उसमें जिग्नेश मेवानी हुए या फिर जो पोरबंदर से एक उम्मीदवार जीते हैं अर्जुन मोरवाड़िया, जिन्होंने मछुआरों के बीच काम किया क्योंकि बड़े पैमाने पे वहाँ पे ज़मीन जा रही थी। तो इससे एक बात साफ है कि अगर आप ज़मीन पर पैर जमा के बैठते हैं, कोशिश करते हैं कि विभाजनकारी नीति ना हो और जनता का भरोसा किसी भी तरह से जीत पाते हैं, तो लड़ाई होती है। और यहाँ पर एक चीज़ और मुकुल, जो बहुत समझनी ज़रूरी है, क्योंकि गुजरात के इलेक्शंस को बहुत बड़ा करके, आउट ऑफ प्रोपोर्शन बड़ा करके दिखाया जा रहा है, हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि वहाँ आम आदमी पार्टी ने अच्छे खासे वोट प्रतिशत हासिल किए और ये एक बहुत तगड़ी रणनीति है जिसपे अलग से विमर्श होना चाहिए। लेकिन यहाँ ये समझिए कि ये जो वोट कटे या वोट गए, वोट उनको मिले, वह दरअसल उसने पोलराइजेशन कहाँ किया, क्योंकि हम सब जान रहे थे छह फीसदी वोट आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी बनने के लिए चाहिए था। आम आदमी पार्टी की शुरुआती रणनीति सिर्फ शहरी इलाकों में थी, यानी 35 कॉन्स्टिट्यूएंसीज 182 में, लेकिन आप देखिए कि उसे बढ़त कहाँ हुई, उसने पूरी रणनीति बदल दी। मैं जब डांग, जब मैं पूरे डांग इलाके में, आदिवासी इलाके में गई तो वहां पर दिखाई दिया कि आम आदमी पार्टी ने बहुत जबरदस्त तैयारी कर रखी है, जो पूरा का पूरा Congress बहुल इलाका था।
चुनाव आते आते जी।
सौराष्ट्र वाला इलाका जो पूरा किसानों वाला इलाका है, पट्टीदारों का इलाका है, वहां पर उन्होंने काफी अच्छा काम किया। बनासकांठा वाला जो पूरा इलाका है वो फिर ट्राइबल बेल्ट है। और आप देखिए कि सूरत, जिसको लेके कॉरपोरेट मीडिया और तमाम मीडिया में ऐसा हंगामा था कि बस आम आदमी पार्टी आ रही है, वहां 16 से 16 सीटें बीजेपी को गई हैं।
जी।
तो ये जो समीकरण है भारतीय राजनीति में, मुझे लगता है ये विपक्ष को भी समझना बहुत जरूरी है आगे आने वाले चुनावों के लिए, खासतौर से कर्नाटक के लिए, कि रणनीति कैसे बनेगी। एमसीडी में जो काट हुआ बीजेपी का, मोदी सरकार का, सीधे सीधे गृह मंत्री देख रहे थे अमित शाह का, वैसा काट अगर आप नहीं करेंगे, स्ट्रैटेजी नहीं बनाएंगे तो बहुत मुश्किल है।
जी जी।
सिर्फ मुद्दे या ये सोच लेना कि जनता बहुत परेशान है हमें वोट दे देगी, मुझे लगता है इतना कहकर विपक्ष अपने कंधे झाड़ नहीं सकता।
बिल्कुल।
मैं हिमाचल को लेकर एक बात ऐड करना चाहता हूँ कि Congress की सरकार ज़रूर बन गई है, लेकिन उनको अगर ये बात पता थी कि पाँच साल पर यहाँ पर सरकारें चेंज होती हैं और उसके बावजूद अगर उनकी इतनी कम सीटें आती हैं, चालीस पर ही रुक जाते हैं, कोई बहुत ज़्यादा सीटें नहीं हैं, क्योंकि इतनी तगड़ी एंटी इनकम्बेंसी होने के बावजूद अगर आप चालीस सीटों तक ही पहुँच पाते हैं तो ये Congress के लिए बहुत अच्छी जीत नहीं है। तो ये उनको आगे के लिए समझना पड़ेगा।
नहीं, अड़सठ में चालीस सीट तो मुझे लगता है कि इतनी बुरी भी नहीं कही जाएगी।
नहीं, बुरी नहीं है, लेकिन जिस तरह से वहाँ का पैटर्न चलता आया है उसके हिसाब से ये सीटें बहुत अच्छी नहीं है।
हाँ, लेकिन आप ये भूल जा रहे हैं कि वहां पे जो मुकाबला था वो प्रधानमंत्री जी से था, सिर्फ चेहरा वही बने, हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए।
हाँ। नहीं नहीं जी जी बिल्कुल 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 बिल्कुल।
बीजेपी की इनर फाइट नहीं, और सिर्फ इतना ही नहीं, वो जी ट्वेंटी में जब जाते हैं तो आप देखिए जी ट्वेंटी में भी वो चुनावी प्रचार करते हैं, जब वो दिखाते हैं और सारे लोगों को गिफ्ट करते हैं कि ये हिमाचल की महिलाओं की कढ़ाई वाला शॉल है।
जी बिल्कुल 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 बिल्कुल। बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो मतलब ये जो प्रचार तंत्र है ये इतना अभूतपूर्व है कि इसके आगे तो मेरे ख्याल से विपक्ष बेचारा खड़ा ही नहीं हो पाता कहीं पर।
जी जी। जी जी। नहीं।
तो ये भी एक बड़ी उपलब्धि कही जाएगी 2022 में जब वो खत्म हो रहा है कि Congress ने एक राज्य जीता, बीजेपी से छीन लिया, वापस उसमें आ गई और गुजरात में अपनी सत्ता बरकरार रखी।
जी।
2022 की दोस्तों चुनावी जंग अब खत्म हो चुकी है और 2023 में नौ राज्यों में चुनाव है, नौ राज्य जो सही मायने में 2024 का सेमीफाइनल कहा जा सकता है। वो क्यों? क्योंकि इन नौ राज्यों में बीजेपी की भी सत्ता है, तीन राज्यों में, त्रिपुरा, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, दो राज्य छत्तीसगढ़ और राजस्थान में Congress की सत्ता
राजस्थान।
जी।
है, और जो और पूर्वोत्तर के भी राज्य हैं उनमें भी भागीदार है बीजेपी। मेघालय, नागालैंड और तेलंगाना में भी चुनाव हैं। तो चुनाव चक्र इसी तरह जारी रहेगा दोस्तों, क्योंकि चुनाव तो चल ही रहा है, इसका चक्र चल ही रहा है और हम सियासत को इसी तरह डिकोड करते रहेंगे, आपके सामने लाते रहेंगे। तो फिलहाल दीजिए इजाज़त, नमस्कार। देखते रहिए NewsClick, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वेबसाइट का समर्थन दीजिए। धन्यवाद, शुक्रिया।